नमस्कार जन्भावना टाइम्स में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ अंकिता आयोध्या में पिछले एक महिने से देह्षत का परियाय बन चुका तेंदुआ आखिरकार वन विभा की पकड में आ गया है कैंग थाना श्वेत्र आर्मी चावरी एरिया 14 कोसी परिक्रमा मार्ग और गुपतार घाट सहित आसपास के श्वेत्र में तकरीबन एक महिने से अधिक समय से भटक रहे खुखार मादा तेंदुआ लोगों के लिए दहशत बना हुआ था लोगों ने घर से निकलना बंद कर दिया था इलाके के बच्चे स्कूल तक नहीं जा पा रहे थे सब लोग इस बाद से आशंकित थे कि घाट लगा कर बैठा तेंदुआ कब उन पर हमला कर दे और उनकी जान पर बनाए लेकिन अब उससे पिंजरे में देखकर लोग राहत की सांस ले रही हैं सुमवा तड़के केंटोनमेंट इलाके के मीरन घाट चौकी के पीछे लगाए गए पिंजरे में तेंदुआ उस समय गिरफ्त में आ गया जब बकरी का शिकार करने के चकर में वो पिंजरे के अंदर खुसा अब इस तेंदुआ को पकड़े जाने के बाद बड़ी संख्या में लोग देखने के लिए पहुँश रहे हैं आयोध्या की केंट थाना श्यत्र में पिछले एक महने से तेंदुआ देखे जाने के बाद श्यत्र में दहशत का महल था इस बीच कई बार इलाके में घूमते हुए तेंदुआ का वीडियो भी वाइरल हुआ था वन विभाग ने इसे पकड़ने का जाल बिछाया हुआ था लेकिन उन्हें काम्याबी नहीं मिल रही थी कई अलग-अलग जगों पर पिंजड़े लगाय गए लेकिन एक महने तक खोशिश नाकाम रही आज सुभा सबकी आखियों समय चमक गई जब उन्होंने तेंदुआ को पिंजड़े में कैद देखा तेंदुआ को पकड़ने के लिए कुमार गंज शित्र वन विभाग की टीम का एहम योगदान रहा एक महने से देश्चत के माहौल में रह रहे लोगों को पता चला कि तेंदुआ पकड़ा गया है तो उसे देखने के लिए भी लोग पहुँचने लगे पिंजरे के पास बड़ी संख्या में लोग पहुचकर फोटो भी खिचवा रहे थे लेकिन इलाके के लोगों की देश्चत यहीं खत्म नहीं हो रही है जानकारी के मताबिक एक और तेंदुआ इस इलाके में छिपा हुआ है जिसे पकंडे के लिए वन विभाग अपनी सारी कोशिशों में जुटा है अयोध्या से रुपेश शिवास्तव के साथ प्यूरो रिपोर्ट जन भावना टाइम्स